हालो गैस वेलकाम बैक टू पीसी वाले यूट्यूब चैनल एंड बहुत दिनों से तुमने देखा होगा डीप कूल का असासिन 3 बहुत न्यूज में चल रहा है तुमने यूट्यूब चैनल पे इंडिया में कई चैनल स्पेस का रिव्यू देखा होगा एंड तुमको काफी अच्छे प्रामिसिंग रिजर्ट्स देखने को मिले होंगे उन चैनल पे तो डीप कूल का सासिन 3 कितना अच्छा कूलर है क्योंकि हम जानते हैं कि अभी तक एर कूलर्स में जो किंग है कूलर्स का वो है नॉक्ट्वा का एनेच डी 15 एन नॉक्ट्वा के एनेच डी 15 मॉन प्राइब करेंगे तो कितना अच्छा है यह नॉक्ट्वा के कंपरेजर्ट्स के वाइर में तुमने जरूर्स सुना ओगा डीप कूल असासिन के वाइर में शायद फिर भी कम सुना हो नॉक्ट्वा जो है वो तुमने कई इंग्लिश यूट्वर्स और जोगा बहुत फेम कर सकते हूँ चाहे तुम्हें कुछ भी खरीदना हो यह कुलर खरीदना हो या कोई और कुलर खरीदना हो या थर्मल पेश खरीदना हो या सी प्यों खरीदना हो कुछ भी खरीद सकते हो नहीं जिए डिस्क्रिप्शन में दिएगा Amazon के लिंक से So, बात करते हैं Deep Cool के Assassin 3 की, पहले मोटे-मोटे कुछ specs जानीगे और फिर हम बात करेंगे thermal and noise results की Deep Cool का Assassin 3, साथ heat pipes, dual tower coolers के साथ आता है, इसके अंदर भी दो तुम्हे 140 mm के fans देखने को मिलते हैं Deep Cool के Assassin 3 में, जो की पूरा का पूरा silver, मैं बोलूँगा, एफे nickel, nickel color तो कुछ नहीं होता, silver ही होता है, nickel का color भी silver, तो मैं silver color बोलूँ, silver color में देखने को मिलता है तो silver and black color का एक तुम्हें finish ये देता है, एक look देता है, जबकि Noctua का NHD 15 तुम्हें 2 color variants से मिलेगा, एक मिलेगा तुम्हें brown color का Noctua के fans के साथ, और silver heat sink के साथ, वो भी पूरी nickel की दूसरा मिलेगा तुम्हें chromax version, इसका जिसके अंदर के तुम्हें हर चीज black मिलेगी, यानि कि heat pipe से लेकि, तुम्हारी fins जो होती है, तुम्हें पंके जो होते हैं, सब तुम्हें black मिलेगा, तो Noctua दो versions में आता है, chromax black and तुम्हारा normal Noctua, जिसके अंदर brown fans देखने को मि जबकि Deep Cool Assassin 3 सिर्फ इसी model में आता है, ना color option, ना कुछ, लेकि Deep Cool के favor में ये चीज़ बोलूँगा कि Deep Cool जो है, क्योंकि एक पंके इसके जो हो at least Noctua के तरह brown and उस type के अगली से नहीं है देखने में, जबकि इसके पंके पूरे black है, heat sink पूरी की पूरी silver है, तो एक तरीके से neutral कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बट अगें Noctua का जो Chrome Max Black है, वो मुझे ज़्यादा personally appealing लगा, ज़्यादा looks में ज़्यादा अच्छा लगा, बट अगें वो cost भी ज़्यादा करता है, तो Noctua के अंदर तुमें 6 heat pipes देखने को मिलती है, इसके अंदर तुमें 7 heat pipes देखने क मिलते हैं, तो अगर तुम्हेरी RAM को ज़्यादा ही उची है, या height में लंबी है, तो तुम fans को जो है, वो ऊपर की तरफ slide कर सकते हो, इनके clip mechanism से, दोनके अंदर clip mechanism देखने को मिलता है, specific part में, अगर मैं सिर्फ compatibility की बात करो, तो इसमें जो है, वो crown जीत के लिए जाता है, Corsair का A500, क्योंकि उसके अंदर जो है, वो तुम्हें छोटे पंखे मिलते हैं, यानि कि 120 mm के है, और वो भी slide mechanism के साथ, तो वो जो यह पर है, वो एक crown जीत जाता है, नाव coolers की जो है, वो performance निकालना air cooler से बहुत मुश्किल काम है, और D15 अपने आपने monster है, cooler के अगर तुम अग और full एक तब तगड़ा बनाना है, तुम अगर fans को मैं छोड़ दू, अगर तुम fans को optimize नहीं कर सकते हैं, तो तुम्हारी जो heat sink है, उसके अंदर तुम दो-तीन काम ही कर सकते हो, तुम number of heat pipes बढ़ा सकते हो, लेकिन अगर तुम number of heat pipes बढ़ाओगे, तो तुम्हारी जो base plate है, उसका size भी बढ़ेगा, और complexity आएगी design में, number of heat pipes बढ़ाओगे, तो heat pipes के अंदर जो हो, तुम्हारी जादा करने बढ़ेंगे, अगर तुम्हारी पता हो, तो heat pipes में 90 degree के bend करने से heat pipe के efficiency, at least I think 3% से 5 ये 6% तक कम हो जाती है, 190 degree के bend करने से, तो जितने जादा heat pipes में bend होंगे, तनी जादा उसकी efficiency कम होगी, अगर तुम surface area बढ़ाने के लिए number of fins बढ़ा देते हो, तो compatibility issue आएगा, अगर तुम fin बढ़ाते हो, उनको पास पास लाके, तो airflow को जाने में दिक्कत होगी, यानि कि airflow obstruct होगा, पंखों को तेज घूमना पड़ेगा, noise बढ़ेगी, अगर तुम पंखों को दूर-दूर कर देते हो, तो हवा तो असली से पास होगी, बटकी की surface area जो है, वो कम हो जाएगा, and airflow metals तुम कौन से यूज़ कर रहे हो, किस type की, किस millimeter की heat pipe यूज़ कर रहे हो, क्या तुमारा design है, direct contact heat pipe से या बीच में कोई तुम base plate यूज़ कर रहे हो, कितने bends है dual tower है, नहीं है, कौन से metals यूज़ कर रहे हो, and of course fluid dynamics, तुमारे पंखे कैसे है, तुमारा airflow कैसा है, वो सब, even heat pipes की बेल अलग टाइप के types होते है, तो बहुत सारी चीज़े matter करती है, पंखे ये air cooler जितने simple दिखते हैं, design में उतने simple है नहीं कि तुमने pipes लिए, उनको मोड़ा नीचे से कुछ base plate लगाई, और पंखे लगाई, और थोड़े fins लगाई, तुमारे air cooler तयार, बहुत सारी चीज़े होती है, now मैंने इसको compare किया है, noctua के NHD 15 chromax black से, उससे जो है, वो ये 4 degree better perform करता है, मेरे पास normal NHD 15 नहीं है, मतलब silver वाला, जबकि अगर मैं silver वाले से test करता तो या तो ये उसके बराबर होता, या एक दो degree का अंतर होता दोनों में, उससे जादा नहीं होता, तो अगर मेरे black में 4 degree का अंतर आ रहा है, deep cool के असा सिंथरी से, तो मेरा ये मानना है कि तुम्हें at least 1.5 degree, 2 degree का अंतर देखने को मिलेगा, इसके बीच में, and noctua के NHD 15 के ब अंतर होगे, तो knockua के fans जो है तो एक, हाँ तीक है, knockua के fans भी जो है, वो एक आवास निकालते हैं, लेकिन वो काफी एक high pitch noise नहीं होती, वो एक ओएक motive होती है, like, hum, क्ये आवास reward के fans निकालते है, लेकिन deep cool के fans, deep cool के fans जो है, वो low RPM पर तो सही है नहीं सरु मेरे, तो है maximize किने आवाज सेम है लेकिन इनकी आवाज जो है वो थोड़ी एक हाई पीछ होती है मतलब कि अगर मैं बोलू Noctua की थोड़ी आवाज है बट मोटी है लेकिन इनकी हो काफी पतली और लाओड है तो साइलेंस के मामले में मैं जो है वो Noctua को पहरी प्रिफरेंस दूँगा टेंपरीचर में दोने दोनों अल्मोस सेम है एक डिट डिग्री का अंतर है जिसमें की असासिन थी जो है वो थोड़ा अच्छा परफॉर्म करता है Noctua से बट अगेन अगर मैं फिर प्राइस पर आ सबसे सस्ता है वो देखने को मिलेगा सिर्फ साथ हजार का सिर्फ साथ हजार का तो प्राइस टू परफॉर्मेंस रेशो में आगर मैं बात करूं भले ही थोड़ा बहुत ज़्यादा नॉइस प्रोड्यूस करता है यह बट अगेन वह मैंने फुल आर्पीम पर वोला फुल आंसर मिलगा होगे तुम्हें टीपकुल असासें 3 बाइब करना चाहिए या फिर तुम्हें बाइब करना चाहिए नॉक्ट्रों का एनेच डी 15 तो उमीद है तुमको आज की विडियो पसंद आए हुए अगर आई तो प्लीज लाइक स्ट्राइब और शेयर वह कर सकते हो पाकि डिस्क्रिप्शन में जो हो लिंक्स वगेरा दिये रहेंगे वहां से जो है अगर तुम बाइग करना चाहिए तो कर सकते हो तन्यावाद बाबाए टेक केर रहेंगे